मैं हूँ अक्षय चमान और आज हम बात करेंगे जामनगर रियासत की जामनगर भारत के सबसे महत्वपूर्ट रियासतों में से एक थी जामनगर जिसे उस समय नवानगर कहा जाता था इस रियासत के महत्व के दो कारण है पहला कारण तो यह है कि यह जो गुजरात का जो सवराष्टर रीजन है उसकी सबसे बड़ी और अमीर रियासतों में से एक हुआ करती थी और दूसरा कारण ये है कि यहां के जो शासक थे जिने महाराजा ओफ नवानगर या जाम साहब भी कहा जाता था उन्होंने क्रिकेट जो भारत में जो क्रिकेट है उसके प्रचार और प्रसार में बहुत महत्वपून रोल प्ले किया जाम दगर का इतिहास समझने के लिए हमें उसका लोकेशन समझना बहुत जरूरी है जामनगर जो है वो जो सौराष्ट्र का जो हालार रीजन है जो उत्तरी सौराष्ट्र का जो नौदन पार्ट है वहाँ पर स्थित है इसके पास में ही है द्वारका जो भगवान श्री कृष्ण की राजधानी हुआ करती थी ये माना जाता है कि भगवान श्री कृष्ण मतुरा छोड़ उन्होंने यहाँ पर द्वारका में अपना राज बसाया और फिर उनके वन्शजों के बीच में कॉन्फिक्स हुए और फिर समुंदर ने उस द्वारका नगरी को अपने अंदर समा लिया मान्यता के अनुसार जो भगवान श्री कृष्ण है उनके वन्शज फिर अलग-अलग जगहों पर बिखर गए और उनमें से ही कई वन्शज जो थे वो थे जाड़ेजा राजपूत जिन्होंने फिर बाद में आगे चलकर जो गुजरात में कई रियासते बसाई इतियास कारों के मान्यता के अनुसार जो जड़ेजा राजपूत है वो औरिजनली सिंध में रूल किया करते थे वो चीफटन्स थे सिंध के और फिर बाद में मद्ययुगीन अराउंड चौदरवी पंदरवी शताब्दी के आसपास फिर उन्होंने कच में आकर अपना रा करते थे कजन्स हुआ करते थे उनकी अपने अपने फॉर्टिफिकेशन और अपनी प्रिंसिपालिटी जरियासते हुआ करती थी और उनमें काफी जगड़ा और कॉन्फिलिक्ट भी हुआ करता था तो क्या हुआ कि अराउंड पंदरह सो फिफ्टीन हंडर्ड की ये बात है कि जो जाडे जास थे कच के उनमें कच की राजगदी को लेकर काफी कॉन्फिलिक्ट हो गया और जो जाम रावल करके एक योद्धा थे उनमें और जाम हमीर करके उनमें झगड़ा हो गया और जाम प्र ये जो जाम हमीर है उनके जो बेटे थे फिर वो एमदाबाद चले गए जो गुजराद के जो सुल्तान थे महमद बेगडा आगे चलके बहादुर्शा उनके साथ रहे उनके साथ मदद मांगी अब ये मुगल बादशा हुमायून का भी काल था तो फिर जो मुगल आर्म है जो पादशा हुमायून की वो एक फॉज लेकर जो जाम हमीर के जो बेटे थे वो अपने पिता की हत्या का बदला लेना चाते थे तो फिर वो मुगल फॉज के साथ उन्होंने कच पर हमला किया और ये जो जाम रावल थे उन्हें कच छोड़कर यहां दक्षिड में जो म मौरवी से आगे चलके यह जो हालार का रीजन है यहां पर आके उनको मूव करना पड़ा उस समय यह जो हालार है यहां पर कई छोटे-छोटे राज्य हुआ करते थे कुछ ट्राइबल सेटलमेंस थे काठियों के राज थे तो यह डक्षिन में जो वेस्ट है वहां पर जो जेत्वा राजा थे उनका राज था तो तब क्या हुआ यह जो जाम रावल है उन्होंने 1540 में एक नागना बंदर करके एक छोटा सा गाव था एक बंदर था अब इसलिए ट्रेडिंग पॉर्ट उसे कैप्चर किया और वहां पर अपनी राजधानी बसाई और इसी जगा क यह है कि 1540 से लेकर 1947 तक अल्मोस्ट 400 साल के काल में उसे नवा नगर ही रिफर किया जाता था कि नया शहर 400 साल पुराना नया शहर तो यह थी शुरुआत नवा नगर रियासत की और उनके जो शासक थे जो राजा थे उन्हें जाम साहब कहा जाता था एक थियोरी यह भी है अब यह इतनी historically verified theory नहीं है बट एक interesting theory है कि लोगों का माना है कि अगर आप यह देखे तो यह एक पूरा Persian influenced इलाका है और कुछ historians ऐसा मानते हैं कि यह जो जाम जो है जो रूलर को जाम बोला जाता है वो जमशेद से derived है जो great Persian emperor king थे तो वो एक connection draw करने के लिए 1540 में जाम नगर का राज यहाँ पर नवा नगर जो जाडे जाओ का राज शुरू होने के बाद उनका एक जो इतिहास है वो conflict भरा इतिहास है because उनके जो मुगल governors थे जो एमदाबाद से शासन किया करते थे उनके साथ काफी उनकी ढगड़ा और जड़प हुआ करता था और जो इवन जो local पोरबंदर के राजा हैं बाकी जाडे जा राजा है जैसे कि मोरवी, गोंडल, द्रोल यह अलग-अलग जो अपस में जैसे हम बोलते हैं न कि उनमें काफी conflict हुआ करता था तो इक, in fact, you know, हमें ये भी reference मिलता है कि एक बड़ी फॉज ने, around 16 शताबदी के अंत में, बड़ी फॉज ने, मुगल फॉज ने जामनगर पर हमला किया था और जामनगर पर कई सालों तक मुगलों का कबजा हुआ और काफी, मतलब, almost 18 शताबदी के शुरुवात तक, जामनगर को मुगलों ने capture करने के बाद, उसका नाम नवानगर से बदल कर, इसलामनगर भी किया था तो हमें ये भी references मिलते हैं, referring to जामनगर slash नवानगर रियासत as सरकारे इसलामनगर मुगलों के बाद, यहाँ पर मराठो का जो बडोदा के गायकवाड है, उनका राज आया, अब जो गायकवाड है, वो खुद जो सौराश्टर में राज नहीं किया करते थे, उनके representatives थे, commanders यहाँ पर राज किया करते थे इनफेक्ट जो द्वार का जो है और अम्रेली, यह जो दो main और important locations थे सौराश्टर के, वो directly बडोदा से गवन होते थे, और बाकी यह जो सारी जो रियासते हैं उन्हें ट्रिब्यूट देना पड़ता था, तो नवानगर और फिर मराठो के बीच में, मराठा appointed commanders के बीच में काफी conflicts हुए, finally 1807 में जो British East India Company और महराजा बडोदा के महराजा गायकवाड के बीच में एक ट्रीटी हुए, उसके तहट जो बडोदा रियासत है, वो एक ट्रीटी स्टेट बन गई, और जो सौराश्ट का जो ट्रिब्यूट मिला करता था, और मुक्तियारी थी जो जो 1807 में जो Walker थे, जो British Commissioner, I mean सौराश्ट के जो representative थे, उन्होंने फिर ये सारी रियासतों के साथ एक settlement किया था, जिसे Walker settlement कहा जाता है, और इसी Walker settlement के तहत, जो जामनगर रियासत है, वो एक British East India Company के साथ एक ट्रीटी के relation में बनी, अब उस समय जो जामनगर की जो रियासत थी, वो बहुत ही backward और जनरली ये पूरा सौराश्ट का इलागा काफी backward, socially backward, educationally backward था, छोटी-छोटे रियासत थी, लोगों पर काफी जुल्म और अत्याचार होता था, यहाँ पर एक बात ये है कि जो अंग्रेजोंने काफी लिखा है कि female infanticide बहुत था, जो girl child है, जो लड़की अगर पैदा होती थी, तो उन्हें बड़ी तादाद में, जो सौराश्टर है और नवानगर अरियास में उनकी हत्या की जाती थी, और position of women was very bad, 1820-25 के बीच में यहाँ पर जो राजा थे, वो थे राणमल जी, जाम राणमल जी उनकी कारियकाल में, जाम नगर में एक lake, जो जाम नगर के बीचोपीच, एक iconic lake है, वो बनवाया गया, और उस lake के बीच में, जो Lakota और मेहल है, वो बनवाया गया, और जो kota, कota bastin, जिसे बोला जाता है, वो भी बनाया गया, आज यह जो Lakota Palace है, वो जाम नगर की पैचान है तो वो उसी समय में बनाये 1850s में यहाँ पर राज हुआ जाम विभाजी का जो जाम विभाजी थे उनके कार्यकाल में यहाँ पर काफी आकाल या फैमिन आए और जो विभाजी हैं उन्हें इसलिए जाना जाता है क्योंकि जो जाम नगर की प्रजा है उनको इन आकाल या फैमिन से उन्होंने बचाया एक बात इंटरेस्टिंग यह है कि जो जाम विबाजी थे उनकी चौदा पत्निया थी और चौदा पत्नियों से भी उनको कोई उलाद नहीं हुई तो जब 1895 में जब उनका निधन हुआ तो जो राज गदी पर बैटने के लिए काफी जगडा शुरू हुआ और उन में से जो क्लेमंट्स थे जाम नगर की गदी में से एक जो क्लेमंट्स थे वो थे विबाजी के कजिन के लड़के जिनका नाम था रंजीत सिंग जी या जिनने पॉप्लर ली रंजी कहा जाता है तो वो किसी राज परिवार से नहीं थे अगर हम वैसे देखे तो he was just Mr. जाडे जा पर उनके साथ जाम नगर के इतिहास का एक नया अध्याय शुरू हुआ the thing is उनकी एक interesting बात ये थी कि वो अंग्रेजों के बीच में काफी popular थे अब इसका कारण क्या था now what happened was कि रंजी जो थे वो जो गुजरात के राजकुमार कॉलेज में पड़े लिखे थे बाद में वो Cambridge गए जब वो Cambridge गए तो उन्हें क्रिकेट का शौक चड़ा अब ये वही समय था जब देश में हिंदुस्तान में क्रिकेट पॉपिलराइज हो रहा था जो रंजी थे उन्होंने फिर जो Cambridge की जो क्रिकेट ठीम है उसके बाद जो Sussex है तो वहाँ पर वो county क्रिकेट खेलने लगे उसके बाद उन्होंने जो England की जो टीम है उसके लिए उन्होंने क्रिकेट खेला और उनका जो क्रिकेटिंग करियर था तो उसकी वज़े से क्या हुआ कि you see in those days England जो था I mean it was a cricket playing country और जो elite था जो ruling class था जो England का वो cricket खेलता था तो उनकी दोस्ती you know who's who of जो British Empire में जो थे उनके साथ हुई उनके he had friends at high places जैसे हम बोलते हैं कि powerful दोस्त जो British सामराज में जो थे जो British राजपरिवार से लेकर, Viceroy से लेकर, industrialists हो, lords हो, generals हो सब उनके क्रिकेटिंग प्रावस के लिए जानते थे और रंजी का एक सपना था जामनगर की राजगदी हासिल करना पर obviously जामनगर के दरबार में बाकी claimants भी थे तो क्या हुआ था जब विभाजी का जब निदन हुआ था तो उनकी जो पत्नी है उन्होंने एक दूसरे लड़के को गोद लिया था जिसका नाम था जस्वन सिंग जी या जस्सा जी जाम जस्सा जी कहा जाता है पर किस्मत का खेल देखिए कि 1907 में जस्सा जी का निदन हो गया अब कुछ लोगों का मानना है कि वो बिमारी से मरे काफी लोगों का मानना है कि उन्हें जहर देकर मारा गया कुछ लोग suspect करते हैं कि इस शडियंत्र में जो रंजी है उनका भी हाथ था अब इस सच तो हमें पता नहीं है यह थेोरी से but what happened was कि thanks to the powerful influence that रंजी had because उनकी cricket career की वज़र से उन्हें अंग्रेजों ने यह decide कि कि जो नवानगर की राजगदी है उस पर रंजी बैठेंगे और इस तरह से 1907 में he became the maharaja of नवानगर अब रंजी जो थे जब वो प्रिंस नहीं थे और जब वो मिस्टर जाडेजा थे कवर साब थे इंग्लेंड में तो वो यॉरप गुमे थे और उन्होंने दुनिया देखी थी और जब वो जामनगर आए तो it was a very backward, unplanned, छोटा सा जैसे हम बोलते है ना unplanned शहर, narrow-narrow गलिया और तब उन्होंने decide कि हम जामनगर को Paris of Saurashtra बनाएंगे और उनके जो दीवान थे पेस्टन जी करके पार्सी दीवान तो उनके साथ मिलकर उन्होंने फिर प्लान किया यहाँ पर schools, colleges, hospitals बनाएं, beautiful अभी जो famous जो यहां का प्रताप विलास महल है, बड़े-बड़े बागीचे हैं, कोठियां हैं तो उन्होंने पूरा जो जामनगर शहर है उसका पूरा काया पलट कर दी उसके साथ दो बहुत important बाते उन्होंने यह की कि पहला था यहाँ पे railways तो उन्हों किया, जिससे माल यहाँ पर आ सके और जो ट्रेड को प्रोथसाहन मिल सके, और दूसरी बात यह है कि उन्होंने जो बेदी करके यहाँ पर पूर्ट है, वहाँ पर उसे डिवेलप किया, तो अब क्या होने लगा, कि जो ships बॉम्बे जाया करती थी, और फिर जो customs का जो रेव पर उतरके जो जामनगर रियासत को उसका customs revenue मिलकर फिर वो बाकी भारत में वो जाता था, तो इसकी वज़े से जामनगर की सम्रद ही बहुत बढ़ गई, जो फिर उसके बाद जो जाम साब है, जो रंजी है, ना सिर्फ, I mean, obviously अब वो एक बार राजा बन गए तो वो cricket में, even I mean, full time वो अपने उसको focus नहीं कर सकते थे, पर उन्होंने जो cricket है, उसे वो प्रोचाहन देते रहे indirectly, और not only this, उन्होंने जो पहला विश्वयुद है, उसमें British सरकार की, बहुत महत्वपून सहायता की, और फिर उन्होंने ये भी, you know, कोशिश की, की जो chamber of princes है, जो नरेंदर मंडल कहा जाता था, एक legislative body, तो कि जो भारत के जितने भी जो राजा और जो रजवाड़े हैं, उनको एकठा करके एक powerful force बनाए जा सके, तो उसके लिए भी जो रंजी है, उन्होंने काफी कोशिश की, पट 1920s के में, अंत में, जो एक problem ये हुआ, कि जैसे मैंने आपको बता कि जो बीदी port है, क्या होता था, कि अब सारे जो जहाज है, वो यहाँ पर उतरने लगे, और जो Bombay का revenue है, जो Bombay port को मिलता था, वो बहुत कम हो गया, तो इसकी वज़े से अंग्रेजों को काफी ये बात पसंद नहीं आई, तो उन्होंने क्या कि एमदापाद के पास एक ग तो उन्होंने क्या किया, कि वहाँ पर एक custom का एक बहुत बड़ा एक किंद्र लगाया, कि अगर आपको जो सौराष्ट्र है, वहाँ से अगर British territory में एंटर करना है, तो विरंग्राम में आपको जबरजस्त आपके goods पर tax लगता था, तो ये एक उस समय गुजरात में, सौरा में एक हाहाकार मच गया था, काफी जामनगर, भावनगर, जुनागर, काफी रियासों तो ने इसे, in fact, इवन महात्मा गांधी ने इसे बहुत oppose किया था, वो पूरे trade collapse हो गया, तो रंजी जो थे वो अंग्रेजों के इस रवाई की वज़े से बहुत disturbed थे और 1933 में उनका न अवलाद नहीं थी, तो उनके नेफ्यू गद्दी पर बैठे, जो जाम साफ दिगविजाई सिंग जी दुझो थे, उन्होंने 1947 तक जामनगर पर राज किया, वो बहुत ही, जिसे हम बोलते हैं, modern और progressive थे, उन्होंने, पर उनका जो main interest रहा, वो industrial development में रहा, अगर आप जो दिगविजाई सिमेंट है, वो उन्होंने यहाँ पर शुरुवात की, जो डिगजैम सुटिंग करके एक famous company है, एक समय काफी ads आती थी, वो उन्होंने शुरुवात की, उन्होंने एक अपनी airline खोली, जो जाम air करके जो थी, वो खोली, जो दिली का जो अशोका hotel है, उसक बहुत important role रहा, not only this, जब दूसरा विश्व महायुद शुरू हुआ, तो काफी जो Polish refugees हैं और Polish बच्चें उन्हें यॉरप छोड़कर अलग-अलग जगाओ पर भागना पड़ा है, तब ये बहुत famous कहानी है, in fact, कि जब ये जो Polish orphans थे, उन्हें कही पर भी जाने की जगा न नहीं थी, तो तब जो ये महराजा जाम साथ दिगविजय सिंग जी है, उन्होंने अपना जो summer palace है, भाला चड़ी का, वहाँ पर इन अनाथों को, Polish अनाथों को रहने की जगा थी, इसे उसे Polish कैम कहा जाता था, और during the war, in fact 1950s तक वो यही पर रहे, और इसी लिए आज भी ज वहाँ पर एक chalk है, जिसे good maharaja का chalk कहा जाता है, बिकॉस जो Polish लोग है वो दिगविजय सिंग जी pronounce नहीं कर पाते हैं, बाद में, जब 1947 में, जब भारत आजाद हुआ, तब जब नवाब ऑफ भुपाल और जो कुछ प्रिंसिस थे, उन्होंने कोशिश की कि सारे प्रिंसिस क एक unit बना के एक तीसरी रियासत बनाई जाए जो भारत, पाकिस्तान और प्रिंसिस्तान करके, तो जो महराजा पत्याला है यडविंदर सिंग और महराजा बिकान है शारदूल सिंग, उनके साथ जो जाम साभ है, उन्होंने बहुत महत्वपून रोल प्ले किया, और जो उस उन्हें एक union में एक state बनाया गया उनका, जिसे सौराष्ट्र union कहा जाता था, तो उस सौराष्ट्र union के जो दिगविजय सिंग जी थे, वो पहले जो राजप्रमुक, something like governor, वो थे, उन्होंने फिर वो बाद में जो भारत के delegate भी बने, United Nations में, कई sessions में and all, जो उनका 1960s में द चत्रुश अलिया सिंग जी, वो है, वो जामनगर में रहते हैं, और because, you know, यह जो परिवार है, वो cricket से इतनी closely जुड़ा हुआ है, in fact, जो cricketer है, अजय जड़ेजा, वो भी इसी जो जामनगर के जड़ेजा राजपरिवार से ही थे, तो इस वज़े से, जामनगर के का इति जहास हमेशा एक well-known रहा है, high profile रहा है, in fact, 1933 में जब रंजी का जाम साब रंजी का निदन हो गया, तो 1934 में उनके जो मित्र थे, महराजा पतियाला, भुपिंदर सिंग, तो उन्होंने उनकी मेमरी में एक ट्रोफी स्टार्ट किये, टॉर्नमेंट, जैसे रंजी ट्रोफी कहा जाता है, जो भारत की सबसे prestigious cricket tournament आज भी मानी जाती है, इसकी वज़े से आज, जामनगर का जो इतिहास है, वो काफी well-known है, unfortunately, इतने tourist जामनगर जाते नहीं है, but I hope की जामनगर रियासत का इतिहास जानने के बाद, लोग वहाँ जाया करेंगे, तो ये थी कहानी जामनग रियासत की झाल